हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, सैनिक स्कूल के जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग हुई थी उसका रिजल्ट आ चुका है। रिजल्ट आ चुका है, इसका मतलब आप लॉगिन कीजिए all India Sainik school admission counselling की साइट में लॉगिन करेंगे, आपका यूजर नेम होगा, पासवर्ड, लॉगिन करेंगे तो वहां पे आपको अगर सीट अलॉट हुई होगी तो आप सैनिक स्कूल या फिर न्यू सैनिक स्कूल कोई भी सीट अलॉट हुई मतलब आपको वहां एडमिशन जाके लेना है, प्रोसेस करना है, मेडिकल का प्रोसेस करना है, डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं और फीस पेमेंट करके आपको फाइनल एडमिशन लेना है। ठीक है, हो सकता है किसी बच्चे का नाम नहीं आया होगा किसी भी सैनिक स्कूल या न्यू सैनिक स्कूल में, तो आगे थर्ड राउंड होने की भी संभावना है। क्या होता है, फर्स्ट राउंड जब हुआ तो कुछ सीटें खाली रह गई तो उस पर सेकेंड राउंड की काउंसलिंग हुई। अब सेकेंड राउंड की जब काउंसलिंग होगी, हो सकता है कुछ बच्चे मेडिकल में मतलब फिट नहीं हो पाए या डॉक्यूमेंट सबमिट ना कर पाए, फिर से कुछ सीटें खाली हो जाएंगी, तो उस पर क्या होने के चांसेस है आपके थर्ड राउंड की काउंसलिंग। अब इसमें क्या प्रोसेस है, कट ऑफ कितना गया, मतलब कितने नंबर तक के बच्चों को सैनिक स्कूल और न्यू सैनिक स्कूल मिला, सब कुछ बताया जाएगा आपको। सीट अलॉटमेंट में आपको क्या क्या कहां पे क्या लिखा हुआ दिखेगा कि सीट अलॉट हुई है, मेडिकल की डेट कब है, मेडिकल जो आप मेडिकल सेंटर कौन सा मिलेगा आपको जहां जाना है मेडिकल का प्रोसेस करने है। ठीक है, कट ऑफ कितने का है, डॉक्यूमेंट क्या सबमिट करने हैं आप सभी को, ठीक है, एडमिशन का प्रोसेस क्या है, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको यहां ही समझा दिया। एक ही वीडियो में मैं सब कुछ समझा दूंगा, ऐसा नहीं कि अलग अलग मैं सीट अलॉटमेंट अलग समझाऊं, cut off, documents, admission process, सब कुछ नहीं, सब कुछ आपको एक वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है, सभी को अपना जाके चेक कर लेना कि सीट अलॉटमेंट जो लेटर है उसमें आपका नाम है या नहीं। अब सीट आपको मिल गई, सैनिक स्कूल का नाम आ गया कि आपको सैनिक स्कूल घोड़ाखाल मिला हुआ है, एग्जाम्पल दे रहा हूं। ठीक है, अब ऑप्शन आएंगे आपके पास एक्सेप्ट, रिकंसीडर और एग्जिट, यानी कि जो सीट आपको मिली है उससे आप खुश हैं, उसी सैनिक स्कूल में आप या न्यू सैनिक स्कूल में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। रिकंसीडर यानी कि आप पुनर्विचार करना चाहते हैं, इस जो सैनिक स्कूल मिला उससे आप खुश नहीं हैं, आप चाहते हैं कि फिर से एक बार जो नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग होगी उसमें ट्राई करिए। ये जरूरी नहीं कि नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग होगी या नहीं, क्योंकि सीट भी तो खाली होनी चाहिए ना। तो इस बार बच्चे ध्यान रखें कि ज्यादातर रिकंसीडर के उसमें ना रहें कि रिकंसीडर कर देते हैं, क्योंकि पिछली बार तो आपने कर दिया तो इस बार आपको मिल गई होगी सीटें, लेकिन बार बार करेंगे हो सकता है सीटें ही समाप्त हो जाए आपकी कैटेगरी के लिए, तो ध्यान रखिए इस बार। ठीक है, और एग्जिट किया यानी कि आप एडमिशन ही लेना चाहते हैं, काउंसलिंग के प्रोसेस से ही बाहर हो जाना चाहते हैं। ठीक है, सब कुछ मैं आपको एक एक चीज समझाते हुए चलूंगा, ध्यान से देखिएगा आप सभी वीडियो, सभी दोस्तों को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि आपको जल्दी जल्दी जितनी जल्दी हो सके अपडेट हम आपको देते हैं, कंप्लीट आपको एक ही वीडियो में सब कुछ समझा दिया जाएगा। अब देखिए इंपॉर्टेंट डेट, जैसे आप बात करें फर्स्ट काउंसलिंग की तो उसमें क्या था, 6 मार्च से स्टार्ट हुई थी 13 मार्च तक। ठीक है, तो आप ये वाली जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग कब से, 7 अप्रैल से 13 अप्रैल तक फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग। ठीक है, अब बात करें कि जो सीट रिजल्ट आया था आपका 17 मार्च को आया था। कब आया था? 17 मार्च। तो आपका रिजल्ट 13 को ही आ गया। कब आ गया? 13 अप्रैल को ही आ गया, शाम को साढ़े छह बजे, ठीक है। अब आगे का प्रोसेस क्या है, देखिए लास्ट ये राउंड वन की बात हो रही है, ये राउंड टू की, हमको राउंड टू पे ध्यान देना, ठीक है। लास्ट डेट फॉर एक्सेप्ट, देखिए आपके लिए लास्ट डेट का तेरह तारीख को आपका रिजल्ट आया अभी, ठीक है। आज की तारीख है चौदह तारीख है, तेरह को आपका रिजल्ट यानी कल आया था रिजल्ट, तो अठारह तक आप बता सकते हैं कि आपको सीट को एक्सेप्ट करना है, ठीक है, या रिकंसीडर करना है, ठीक है, रिकंसीडर करना है, या फिर एग्जिट करके काउंसलिंग के राउंड से ही बाहर हो जाना है। फिर आप दोबारा काउंसलिंग नहीं कर पाएंगे अगर आपने एग्जिट कर दिया। रिकंसीडर में डायरेक्ट आप थर्ड राउंड के लिए चले जाएंगे, अगर सीटें बचती है तो एक्सेप्ट मतलब आप सीट को लेना चाह रहे हैं, ठीक है। वेरिफिकेशन, देखिए वेरिफिकेशन होगा फिजिकल कम मेडिकल शेड्यूल, मतलब आपको क्या होगा, पहले मेडिकल का के लिए आपको डेट मिलेगा, सेंटर मिलेगा, इतने बजे पहुंचना है, मेडिकल जो भी आपका फॉर्म होगा, देखिए डॉक्यूमेंट में सब कुछ अटैच किया गया, किस फॉर्मेट में होगा, जिसको कैंडिडेट को फिल करना कैंडिडेट फिल करेंगे, और जो चीजें उनको फिल करनी है डॉक्टर फिल कर देंगे, ठीक है। और बात करें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो सब कुछ मैं बता चुका हूं। नॉर्मल आपको सर्च करना है कि Sainik school admission के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, लास्ट में आप द्रोण स्कूल लिख के सर्च कर लें डॉक्यूमेंट, ठीक है, आपको सभी डॉक्यूमेंट की लिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो यहां पे देखिए ये क्या था, 20 मार्च से लेके 4 अप्रैल तक का प्रोसेस था, ठीक है। अभी यहां पे है आपका 15 अप्रैल से लेके 27 अप्रैल तक आप ये सब चीज वेरिफिकेशन शेड्यूल इसके बीच में होगा, ठीक है। जो भी आपका होगा वेरिफिकेशन होगा और साथ में मेडिकल जो भी होगा आपको आपको सब कुछ सबमिट करना पड़ेगा ना। जैसे मेडिकल आपने करवा लिया, ठीक है, क्लियर हो गया आपका मेडिकल सर्टिफिकेट, इसके बाद आप सभी डॉक्यूमेंट मतलब मेडिकल को भी मिला के सभी डॉक्यूमेंट जो तेरह चौदह डॉक्यूमेंट है उसको लेकर सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आप फीस फीस जमा करेंगे, ठीक है। ये प्रोसेस कब से होगा, 15 मार्च 15 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल के बीच, ठीक है। Last date of reporting to allotted school with the all documents, देखिए यहां लिखा है 15 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल, तो वही चीज बताइए कि 17 अप्रैल 27 अप्रैल सॉरी 27 अप्रैल को शाम को 5 बजे तक आप पूरे मतलब लास्ट डेट है आपके पास कि, कि तब तक आपको जो भी Sainik school में आपका एडमिशन हो रहा है वहां सब कुछ डॉक्यूमेंट मेडिकल सर्टिफिकेट लेके मौजूद होना है, ठीक है। इसके बाद आपकी फीस पेमेंट का प्रोसेस होगा वो ई चालान के द्वारा होगा, ठीक है। डायरेक्ट ऐसा नहीं कि आप सोचेंगे कि हम जाके वहां फोन पे कर देंगे, तो वो सब चीजें आप देख लीजिए, मैं पहले की वीडियो में भी बता चुका हूँ। सेम टू सेम प्रोसेस है, बस ये क्या है सेकेंड राउंड है, समझिए। ये हो गया डेट। अब कट ऑफ देखिए, कट ऑफ जब आप देखेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट क्या है लिख लीजिए, All India Sainik School admission counselling, ठीक है। इस पे इसी पे काउंसलिंग की ऑफिशियल जो साइट है इसी पे हो रही है काउंसलिंग, ठीक है। अब देखिए राउंड, आप पहले क्या होता था, डायरेक्ट आप Sainik school या न्यू Sainik school सेलेक्ट करते थे। आप देखिए यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास राउंड वन का कट ऑफ चाहिए, राउंड टू का, हमको राउंड राउंड टू का कट ऑफ चाहिए, ठीक है। फिर सेलेक्ट करेंगे आप Sainik school चाहिए कि न्यू Sainik school की डिटेल चाहिए, तो हम यहाँ Sainik school लिख देंगे, यहाँ राउंड टू लिख देंगे, ठीक है। और इसका क्लास सिक्स का चाहिए, क्लास नाइन्थ का, क्लास सिक्स पे टिक करेंगे तो अपना सब कुछ कितना कट ऑफ गया है, किस बच्चे का सिलेक्शन हुआ है, किसकी कितनी रैंक है, ये सब कुछ आपको दिख जाएगा। आप अपना भी जाके वहां देख सकते हैं। मान के चलिए आप देखेंगे कि 245 वाले बच्चे का सिलेक्शन हुआ है अनरिजर्व, ठीक है, बॉय है, होम स्टेट, ठीक है, होम स्टेट। अब देखेंगे कि आपके 244 नंबर है, तो फिर आपके चांसेस नेक्स्ट राउंड अगर सीट खाली होती है तो बनते हैं ना, तो आप जाके कट ऑफ जरूर देखें, ठीक है। तो ये कट ऑफ की बात हो गई। अब देखिए कैंडिडेट के पास तीन ऑप्शन आएंगे, बताया था मैंने मैंने आपको, एक्सेप्ट, रिकंसीडर और एग्जिट, ठीक है। मैं आपको पढ़ के बता देता हूं। कैंडिडेट वही प्रोसेस है कि आपको देखिए अगर आपने एक्सेप्ट की तो आगे के जो भी प्रोसेस गुजरना पड़ेगा, एक्सेप्ट किया तो आपको medical certificate then document submit करने, फीस पेमेंट करके आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। हाँ, और जितन जो समय आपको समय सीमा कब तक दी गई है, देखिए 27 अप्रैल तक क्या है फाइनल एडमिशन के लिए लास्ट डेट तक है पूरा, आपको मेडिकल और डॉक्यूमेंट सबमिट लास्ट तक कर देना है, लास्ट डेट आपको दी हुई है वहां पे, ठीक है। और एक्सेप्ट कब तक करना है ये देखिए यहां पे लिखा होगा, सीट एक्सेप्ट कर रहे हैं यानी ये आपको बता देना है कब तक, 18 तक, 18 तक। तो सोच लीजिए, समझ लीजिए क्या आपको लग रहा है, सीट एक्सेप्ट करने पे ज्यादा जोर दीजिएगा। पिछले बार क्या है, पिछले बार चांसेस था रिकंसीडर वाली, इस बार के मान चलिए तीन चार सीट बच रही है, वो भी आपकी कैटेगरी के लिए है नहीं, डिपेंड करता है ना। इस बार ध्यान दीजिएगा 18 तक है आपके पास डेट एक्सेप्ट करने के लिए, ठीक है। अब आगे देखें, देखिए हाँ, तो यहाँ पे आप एक्सेप्ट रिकंसीडर करेंगे यानी आप पुनर्विचार करेंगे, जो Sainik school मिला उससे आप खुश नहीं है तो नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग में आप हिस्सा लेंगे। इसके लिए एग्जिट करेंगे तो पूरी तरीके से आप काउंसलिंग के राउंड से ही बाहर हो जाएंगे, ठीक है। ये चीजें समझ आ गई। अब देखिए एडमिशन का प्रोसेस क्या है। सबसे पहले तो आपको सीट जो भी अलॉटमेंट हुई है उसको क्या करना है, आपको क्या करना है, all India Sainik school admission counselling की सब जाएंगे, अपनी लॉगिन करेंगे, आईडी यूजर नेम डालेंगे, पासवर्ड करेंगे, आपने जो पासवर्ड सेट किया, ठीक है। उसके बाद आपको देखेंगे यहाँ पे जब आ, सब कुछ आपको Sainik school वहाँ पे मिल गया होगा, जो भी Sainik school अगर आपको मिला होगा मतलब वहाँ पे लिखा होगा कि ये Sainik school आपको अलॉट किया गया, आपकी ऑल इंडिया रैंक ये है, और आपको नीचे में लिखा होगा कि आपको नोटिफाई किया जाएगा Sainik school के द्वारा कब आपका मेडिकल से, मतलब कब आपके मेडिकल का प्रोसेस होगा और मेडिकल सेंटर आपको कहाँ जाना है, ठीक है। तो आप इतना कर लेंगे, ठीक है। Medical reporting at medical centre, तो मेडिकल सेंटर आपको Sainik school के द्वारा बता दिया जाएगा कि आपको कहां जाना है, ठीक है। इस Sainik school तो आपको क्या वेरीफाई, जो भी मेडिकल का जो मेडिकल के लिए आपको डॉक्यूमेंट मिलेगा ना, और डॉक्यूमेंट कहाँ है मैं सभी आपको दिखा दूंगा, अभी लाइन वेट कीजिए आप सभी, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा, उसको लेके जाएंगे, जो चीज़ आपको फिल करना है फिल कीजिए, और जो डॉक्टर को करना है वहाँ करके आपका कंप्लीट प्रोसेस होगा। कई बच्चे मेडिकल में भी फिट नहीं हो पाते, अनफिट हो जाते हैं, ठीक है, तो उनकी भी सीट बचे रह जाती है, तो नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग में प्रोसेस, तो इस तरीके काउंसलिंग का प्रोसेस बढ़ेगा, लेकिन आपको अभी ट्राई करना है कि एडमिशन ले ले, ठीक है। इसके बाद आपको क्या फिजिकल वेरिफिकेशन एट अलॉट क्या है अलॉटेड स्कूल, मतलब जिस sainik school में आपका एडमिशन हुआ है या न्यू sainik school में आपका एडमिशन हुआ है उसमें मेडिकल और बाकी डॉक्यूमेंट के साथ आपको फिजिकली वहां प्रेजेंट होना है, ठीक है। इसके बाद पेमेंट करेंगे आप, पेमेंट करने के बाद आपका फाइनल एडमिशन हो जाएगा, बस इतना ही प्रोसेस था। डॉक्यूमेंट तो आपको पता है क्या क्या चीजें लगेगी, Aadhaar card, income certificate, domicile, caste certificate, ठीक है, और बाकी लिस्ट है इसमें लगभग तेरह चौदह डॉक्यूमेंट की, इसमें आपको एडमिट कार्ड भी लगेगा, एप्लीकेशन फॉर्म भी लग, लगता है इसमें, और आपका अलॉटमेंट लेटर जो आएगा वो लगेगा, और बाकी चीज़ें मैं देखकर आपको बता, पासपोर्ट साइज फोटो और, और क्या है पोस्ट कार्ड साइज फोटो, तो अभी आपको मैं देखकर सब कुछ समझा देता हूँ, ठीक है। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपके लिए जरूरी है। अब ये चीज़ें मैं समझा दिया, ये प्रोसेस हो गया फाइनली। आप अब ध्यान देंगे एक्सेप्ट करना है, रिकंसिडर, एग्जिट, ज़्यादातर ध्यान आपका एक्सेप्ट करने पे होना चाहिए। और जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है, जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है, अगर उनकी एज, मान के चलिए उन्होंने इस बार एग्जाम दिया, अगर उनकी एज एक अप्रैल, एक अप्रैल, यहां पे मैंने, हाँ, एक अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2014 के बीच है, ठीक है, जन्मतिथि, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। क्या बात हो रही है, अगर उनकी जन्मतिथि किसके बीच है, 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2014 के बीच है, तो नेक्स्ट ईयर का भी एग्जाम दे सकते हैं। मान के चलिए 2000 किसमें, 2000, देखिए अभी जो इस बार बच्चों ने एग्जाम दिया, मैं आपको समझाता हूं, इस बार जो बच्चों ने एग्जाम दिया क्या था उनके लिए, 1 अप्रैल इस बार के बच्चे, नेक्स्ट ईयर के लिए है ना, 2024 के लिए, ठीक है। जो पिछले बार 2023 वाले बच्चों, मतलब अभी वाले बच्चों ने जो एग्जाम दिया उनके लिए क्या था, 1 अप्रैल 2011 से 31 मार्च 2013, 2013, ठीक है, 2013 था। तो मान के चलिए कोई बच्चा 15 मार्च 2013 को पैदा हुआ तो भी उसने पेपर दिया होगा, दिया होगा ना, पेपर तो दिया ही होगा उसने, क्योंकि वो 31 मार्च 2013 से और एक, 1 अप्रैल 2011 से 31 मार्च 2013 तक, अब 31 मार्च दो, 15 मार्च 2013 में बच्चा का जन्म हुआ तो उसने 2023 का दिया। मान चल फेल हो गया, क्वालिफाइड नहीं हो पाया, या फिर काउंसलिंग में भाग लिया, नहीं हो पाया, अब वो इस ईयर के लिए भी एलिजिबल है, इसके बीच में भी तो आ रहा है, 2012 से 14 के बीच, 1 अप्रैल से 31 मार्च 2014 के बीच आ रहा है ना, तो बच्चा नेक्स्ट ईयर भी एग्जाम दे सकता है। तो डेट ऑफ बर्थ जरूर चेक करें, ठीक है। और आपके लिए सैनिक अल्फा बैच में बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी कराई जा रही है। द्रोण स्कूल के ऐप में जाके देखें सैनिक अल्फा बैच जो नेक्स्ट ईयर यानी 2024 के लिए आप सभी को Sainik school के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छे ढंग से इस साल के बच्चों का रिस्पांस रहा, बहुत अच्छे ढंग से पढ़ाई की, हमारे पढ़ाए हुए बहुत सारे क्वेश्चंस आए, बच्चों ने, बच्चों का रिस्पांस बहुत अच्छे रहा, ठीक है। अभी काउंसलिंग का प्रोसेस चल रहा है, बढ़िया से आप सभी परफॉर्म कीजिए। मतलब आप काउंसलिंग के जितनी भी सीटें बची है उस पर अप्लाई कीजिए। ये चीज़ नहीं करना है आपको कि काउंसलिंग में भाग ही नहीं लेना है, क्योंकि देख रहे हैं बहुत कम से कम 30-40% सीटें खाली थी, तो हो सकता है इस बार भी खाली हो जाए तो आपके चांसेस बन जाएंगे। कई अच्छे नंबर वाले बच्चों ने कहीं और एडमिशन ले लिया होगा, ऐसा होगा ना, कहीं छोड़ रहे हैं या किसी कारणवश मेडिकली फिट नहीं है, डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर पा, कुछ भी कारण हो, अगर आपका एडमिशन हो रहा है तो आप जरूर ट्राई करते जाए, ठीक है। इसमें काउंसलिंग में कोई पैसे तो लग नहीं रहे हैं, तो जरूर काउंसलिंग में हिस्सा जरूर लें। काउंसलिंग का प्रोसेस सब कुछ बताया है, द्रोण स्कूल लिख के सर्च कर लें आप, ठीक है। First round counselling process Drona school, first round counselling process, second round counselling process Drona school, अब लिख के सर्च करें, एक एक वीडियो मैंने आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सब कुछ अपलोड किए हुए हैं, ठीक है। तो ये चीजें आप देख ध्यान देंगे। अब देखिए आपको official site all India Sainik school की ऑफिस, देखिए all India Sainik school admission counselling की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ जाना है आपको। एक एक चीज मैं दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको होम लिखा हुआ होगा, इस पे कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। अब होम पे कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है काउंसलिंग प्रोसेस, काउंसलिंग प्रोसेस में टिक किया हमने, क्लिक किया। अब देखिए यहाँ पे काउंसलिंग शेड्यूल लिखा है, देखिए काउंसलिंग शेड्यूल में भी क्लिक करके देखिए, जो चीज मैंने आपको दिखाई स्क्रीनशॉट लेके वही चीज है। टाइमिंग की कब तक डेट है, देखिए आपको दिख रहा है यहाँ पे कि एक्सेप्ट रिकंसीडर एग्जिट करने के लिए लास्ट डेट है 18 अप्रैल तक, ठीक है। और मेडिकल के प्रोसेस के लिए आपका कब तक है, 15 अप्रैल से 27 अप्रैल तक। लास्ट डेट सब कुछ प्रोसेस करने की 27 अप्रैल तक है, ठीक है। ध्यान रहेगा आप सभी को। अब चलिए फिर से चलते हैं। अब यहाँ लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट, देखिए काउंसलिंग प्रोसेस के अंदर ही हमको दिख रहे हैं, क्या दिख रहे हैं, काउंसलिंग का शेड्यूल जो मैंने आपको स्क्रीनशॉट लेके दिखाया, इसका list of document, list of document में हम क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, देखिए यहाँ पे duly sign check list with undertaking, undertaking में आपको लगाना है कौन कौन से डॉक्यूमेंट के लिए आप एलिजिबल हैं, मतलब आप सबमिट करेंगे या फिर आप एलिजिबल ही नहीं है, मतलब एप्लीकेबल नहीं है उसके लिए। जैसे आप, आप नॉर्मल हैं, ठीक है, दिव्यांगजन नहीं तो आपको दिव्यांगजन का सर्टिफिकेट नहीं लगेगा ना, हैंडीकैप्ड का सर्टिफिकेट आपको नहीं सबमिट करना पड़ेगा, उसके लिए भी कंडीशन है। जो चीज़ आपको, जैसे आपने किस कैटेगरी से अप्लाई किया, जैसे आपने जो डिफेंस कैटेगरी से अप्लाई नहीं किया है तो आपको थोड़ी लगेगा, वो तो आप ओबीसी, जनरल, एसटी, एससी जिस भी कैटेगरी से जमा करें वो उसके हिसाब से, जनरल वालों को नहीं देना पड़ता कुछ, ठीक है। यहाँ देखिए प्रोविजनल, मतलब सर्टिफिकेट कुछ नहीं देना पड़ता, कहने का मतलब जनरल वालों को कैटेगरी सर्टिफिकेट की बात हो रही है ना, ठीक है। यहाँ पे एडमिशन लेटर, जो भी आपका एडमिट कार्ड करना है, स्कोर कार्ड जब आपने, जब आपका रिजल्ट आया था उस समय, ठीक है, photo ID proof, medical fitness report जो आप वहाँ पे डॉक्टर के पास जाएंगे मेडिकल सेंटर, वहाँ से उस चीज़ को यहाँ लेकर जाना है, ठीक है। और क्या है, हेड मास्टर सर्टिफिकेट बता चुका हूँ, डोमिसाइल आप सर्च कर लीजिएगा, सब कुछ आपको मिल जाएगा, ठीक है। एडॉप्शन डीड, मतलब आपको कोई, अगर आप एडॉप्ट किए गए हैं, ठीक है, तो आपके माता पिता को यहाँ पे डिटेल देनी होगी अगर आप एडॉप्टेड चाइल्ड हैं तो, ठीक है, सभी के लिए नहीं है।
और वहाँ सैनिक स्कूल में दिव्यांगजन बच्चों का शायद इसमें एडमिशन वगैरह नहीं होता। मैं बात कर रहा था यहाँ पे एडॉप्शन चाइल्ड, ठीक है, एडॉप्टेड जो चाइल्ड होते हैं। बाकी जो भी सर्टिफिकेट यहाँ नीडेड है, जिस भी, ठीक है, यहाँ जो भी सर्टिफिकेट नीडी है, नीडेड है उनकी बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा था एडॉप्टेड चाइल्ड के बारे में, मैंने आपको शायद दिव्यांगजन के लिए बोल दिया था, वो नवोदय में था। वो चीज़ क्या होती है, नवोदय में भी रहती, तीन से चार परसेंट जो सीट होती है वो दिव्यांगजन बच्चों के लिए आरक्षित होती है, ठीक है, इसमें ऐसा नहीं है। तो हमने किसकी बात की है, जो तेरह चौदह प्रकार से जिसके लिए आप एलिजिबल है। मैं कुल मिला के बात आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जिसके लिए भी आप एलिजिबल है। देखिए जैसे कि कौन कौन सी चीज़ें सभी को नहीं देनी पड़ेगी, आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है। Date of date of birth के जो बर्थ सर्टिफिकेट तो देना ही पड़ेगा, स्टडी सर्टिफिकेट, ठीक है। कैटेगरी सर्टिफिकेट की बात करें, ठीक है, तो जनरल बच्चों को, जनरल कैटेगरी के बच्चों को कैटेगरी सर्टिफिकेट देना पड़ेगा क्या? नहीं, नहीं देना पड़ेगा ना, ठीक है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट सभी को देना पड़ेगा। अब देखिए एक्स सर्विसमैन यानी डिफेंस कैटेगरी से अगर किसी बच्चे ने अप्लाई किया है तो उनको डिफेंस कैटेगरी के लिए कुछ सर्टिफिकेट होगा, यहां से आपको डाउनलोड हो जाएगा बगल से, ठीक है, उसको सबमिट करना पड़ेगा। वो बाकी कैटेगरी के जैसे SC category, ST category, OBC category के बच्चों को ये सबमिट नहीं करना पड़ेगा। अगर उन्होंने डिफेंस कैटेगरी से अप्लाई किया है तब उनको करना पड़ेगा, ठीक है। इनकम सर्टिफिकेट और इसका देखिए ये तो फोटो हो गई। अब देखिए एडॉप्शन डेट जो मैंने बताया ना आपको, ठीक है, कि अगर किसी बच्चे को एडॉप्ट किया गया है तो उसकी डिटेल देना पड़ेगा, क्या माता पिता को वो जो जो भी डॉक्यूमेंट होगा उसको सबमिट करना पड़ेगा। अब ये चीजें हमने देख ली। देखिए काउंसलिंग प्रोसेस, आप आप जाएंगे स्कूल इन्फॉर्मेशन में, सीट मैट्रिक्स दिख रही है, स्कूल इन्फॉर्मेशन और स्कूल वाइज कटअप, इस पर क्लिक करें। अब देखिए जो मैंने आपको दिखाया तो वही आ गया यहाँ। अब यहाँ पे देखेंगे राउंड, राउंड हम करेंगे two, school type Sainik school या न्यू सैनिक स्कूल आएगा तो हम सैनिक स्कूल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लास सिक्स पे क्लिक करेंगे और सैनिक स्कूल कौन सा चुने आप सभी बताइए। मैंने चुन लिया सैनिक स्कूल घोड़ाखाल, ठीक है, घोड़ाखाल, इसका तो आप सर्च कर लेंगे, ठीक है। सर्च हो गया और सर्च करने के बाद इसको नीचे करेंगे, देखिए यहाँ पे, ठीक है, तो अदर स्टेट वाले बच्चे और वहाँ वाले भी बच्चे कितने कितने नंबर उनको मिला है। इसमें होम स्टेट चुना है मैंने कि अदर स्टेट, ये चीज़ देख लो। अच्छा एक और ऑप्शन है क्या यहाँ पे, देखिए, हाँ यहाँ पे मैंने होम स्टेट चुन लिया, ठीक है। देखिए होम स्टेट चुना तो तीन ही सीट इसमें, तीन ही लोग को, किसको, एक ओबीसी कैटेगरी, एक जनरल कैटेगरी और एक कौन से, एक एससी कैटेगरी के लिए है, ठीक है। तो 202 मार्क, 204 मार्क्स और 261 मार्क्स पे हुए सिलेक्शन, ऑल इंडिया रैंक उनकी दिख रही है। तो बस यही आपको मैं बताना चाह रहा था कि आप ऐसे ही चेक कर लें, ठीक है। इसी तरीके से आपको चेक करना है स्कूल इन्फॉर्मेशन में। अब आपको आना है नोटिस पे। नोटिस पे जैसे ही आएंगे आप लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन में करेंगे तो सबसे ऊपर जो आएगा एक नंबर, इस पे क्लिक कर देंगे आप। इसका नीचे यहाँ देखिए डाउनलोड हो रहा है चीज़ें।
देखिए अब इस पर क्लिक करें, अब देखिए ये आ गया आपका पूरा वही जो चीज़ मैंने आपको समझाया कि आपको एक्सेप्ट करना है, रिकंसीडर करना है, ठीक है, या फिर आपको जो प्रोसेस बताया कि पहले मेडिकल, इसके बाद मेडिकल के साथ में पूरे जो डॉक्यूमेंट्स, फिर फीस पेमेंट करेंगे, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट, यूजर नेम डालेंगे आप, अपना पासवर्ड इंटर करेंगे, ठीक है। उसका नीचे कैंडिडेट रिजल्ट, देखिए तीन चीज़ें यहाँ पे दिखेंगी, एक माई प्रोफाइल, एक चॉइस फिलिंग और एक कैंडिडेट रिजल्ट। कैंडिडेट रिजल्ट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ दिख जाएगा, देखिए सब कुछ आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है Sainik school अलॉटेड, तो Sainik school का नाम लिखा है संगोली रायना, क्या है, रायना Sainik school, तो इसका नाम लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा है medical centre reporting time, medical centre will be क्या है, allocated by the allotted school, ठीक है, अगर if any, तो आपको यहाँ बता दिया जाएगा, आपको सब कुछ जानकारी प्राप्त हो जाएंगी। इसके बाद आपको एक्सेप्ट करना है, रिकंसीडर करना है, इसके ऑप्शन आएंगे। इसी तरीके से आप एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करेंगे, रिकंसीडर करेंगे, एग्जिट करने के लिए भी आएगा, एग्जिट करेंगे तो आप पूरी तरीके से उससे बाहर हो जाएंगे। बस यही प्रोसेस है, इतना ही आपको समझाना था, ठीक है। ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, तो ध्यान रखिए इस बार इस बार ज़्यादा ध्यान आपको ऐसा नहीं कि रिकंसीडर पे ज़्यादा नहीं, एक्सेप्ट करना है अगर आपको पढ़ाई करनी की, हो सकती है तीन चार सीट रह जाए, आपकी कैटेगरी की सीट ही ना बचे तो आपको दिक्कत हो सकती है, इसीलिए आप एक्सेप्ट करके अपनी पढ़ाई स्टार्ट करें, ठीक है। देखिए इस मतलब 2024 यानी नेक्स्ट ईयर के लिए आप अगर Sainik school की प्रिपरेशन करें, आपकी एज लिमिट मैंने बता चुकी हूँ, वीडियो को अच्छे से देखें, ठीक है। अगर बीच में लाइक कर रही हो, आपने इस साल भी एग्जाम दिया तो नेक्स्ट ईयर भी आप क्लास सिक्स Sainik school का एग्जाम दे सकते हैं। सैनिक अल्फा बैच में आपको सभी सब्जेक्ट बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ाए जाएंगे, सभी वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, सभी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं आपको exercise question, chapter wise test, Telegram group की सुविधा होगी, आपके जैसे ही पढ़ने वाले बच्चे होंगे उसमें। अर्जुन बैच, अब देखिए नवोदय का एग्जाम उनतीस अप्रैल को होने वाला है, पंद्रह दिन लगभग पंद्रह दिन ही बच गए हैं। अब अब आपके कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आप अर्जुन बैच में इनरोल कर सकते हैं। बाकी प्रैक्टिस के लिए केवल केवल आपके लिए थर्टी मॉक टेस्ट और पचास मॉडल पेपर ही इंपॉर्टेंट है। पचास मॉडल पेपर याद रखिए और thirty mock, Hindi medium English medium दोनों में द्रोण स्कूल के ऐप में उपलब्ध है। जैसे कोई चैप्टर नहीं आ रहा परसेंटेज का, ठीक है, या फिर आपको डिस्टेंस टाइम स्पीड समझ नहीं आ रहा है तो आप कीजिए, क्योंकि सभी चैप्टर्स आप नहीं देख सकते इतने कम समय में, वो भी समझते हुए जितने कम, जैसे कि आपके पांच चार पांच चैप्टर समझ नहीं आ रहे तो आप देख सकते हैं, उसके टेस्ट दे सकते हैं, उससे रिलेटेड एक्सरसाइज क्वेश्चन करके आप बहुत अच्छे ढंग से तैयारी कर सकते हैं। तब उसी कंडीशन में आप अर्जुन बैच में इनरोल कीजिए, वरना आप मॉक टेस्ट जो थर्टी मॉक टेस्ट और फिफ्टी मॉडल पेपर उसमें इनरोल करके अपनी तैयारी अंतिम समय में बहुत अच्छी। नवोदय अल्फा बैच जैसे सैनिक अल्फा बैच था, इसी नेक्स्ट ईयर यानी दो हज़ार चौबीस के लिए नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं। जो बच्चे अभी क्लास थर्ड फोर्थ में हैं, आगे बेसिक से जीरो से तैयारी करना चाहते हैं, कुछ बच्चे होते हैं लास्ट समय में ज्वाइन करते हैं, ठीक है, आप स्टार्टिंग से ज्वाइन कीजिए, आपको फायदा होगा, क्योंकि आप धीरे धीरे पढ़ते चलेंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, जोड़ना घटाना गुणा भाग सब कुछ बहुत अच्छे से बढ़ते बच्चे जो हैं पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। तो नवोदय अल्फा बैच में इनरोल करके अपनी तैयारी स्टार्ट करें। 50 मॉडल पेपर के बारे में बता चुका हूं मैं आपको, नवोदय के 50 मॉडल पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। 50 मॉडल पेपर यानी 4000 क्वेश्चन, फिर कुछ भी नहीं बचेगा, इतना कर लीजिए आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। 30 मॉक टेस्ट, एग्जाम से पहले ये एग्जाम है, 30 एग्जाम देने हैं आपको मेन एग्जाम से पहले, 30 एग्जाम दीजिए, इसमें आपको 2 घंटे का समय मिलेगा, 80 क्वेश्चन आएंगे, जैसे आपका क्वेश्चन पेपर होता है उसी तरीके से तैयार किया गया, आपको सॉल्यूशन मिलेंगे, आप टाइम मैनेजमेंट की सीख लेंगे यहाँ से, ठीक है। तो बहुत ही अच्छे ढंग से आपके लिए तैयार किए गए, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में, इसमें इनरोल करके अपनी तैयारी कीजिए। नवोदय के लिए 10 मॉक टेस्ट भी है, 30 मॉक टेस्ट के साथ 10 मॉक टेस्ट भी है, आप जिसमें इनरोल करना चाहें 10 मॉक टेस्ट वाले या 30 मॉक टेस्ट वाले, 30 मॉक टेस्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। सैनिक के उसी प्रकार सैनिक में आपको 2.5 घंटे का समय मिलेगा, क्योंकि sainik school का जो एग्जाम होता है 2.5 घंटे का होता है, उसका सिलेबस अलग होता है, उस हिसाब से आपके लिए पेपर या फिर मॉक टेस्ट तैयार किए गए हैं, ठीक है। कोर्स से रिलेटेड कोई दिक्कत आ रही है, जानकारी चाहिए तो six two six zero three double eight three six one पे कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको मैं कूपन कोड बता देता हूँ, alpha ten, A L P H A one zero, alpha ten coupon code apply करके आप कोर्स में 10% की छूट पा सकते हैं। A L P H A one zero, alpha ten coupon code आप सभी को अप्लाई करना है और कोर्स में आप 10% की छूट करना क्या है, प्ले स्टोर पे जाना है, द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल करना है, वहां जितने भी कोर्सेस हैं सभी आपको दिख जाएंगे, जो आपके लिए जरूरी हो उस पर इनरोल करके आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये रहा Telegram group Navodaya underscore Sainik underscore six, class six के लिए, सैनिक और नवोदय वाले बच्चों के लिए, और ये रहा Navodaya underscore Sainik underscore nine, ठीक है, नाइन्थ के बच्चों के लिए। तो इस पे इनरोल करें, नए नए क्वेश्चन आते हैं, बच्चों के डाउट आएंगे, कुछ आपके डाउट आएंगे, बच्चे सॉल्व करेंगे, कुछ आप सॉल्व करेंगे, नहीं समझ आएगा तो वहाँ टीचर्स होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन से रिलेटेड वीडियो बनाकर आपको समझा दिया जाएगा, ठीक है। यूट्यूब पे वो जो क्वेश्चन जितने आपके आ रहे हैं 8-10 डाउट, उससे रिलेटेड उसको क्या हुआ, उसको पीपीटी में लेके हम यूट्यूब में आपको वीडियो बना के समझा देंगे, क्वेश्चन आपके डाउट ले लिए जाएंगे, ठीक है। तो आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही नए नए क्वेश्चन आएंगे, आपको मदद मिलेगी, ठीक है। ज्यादा नहीं ऐसा कि आप दिन भर उसमें बिता रहे नहीं, 10-15 मिनट देखिए जो डाउट है आपके, ठीक है, अपने डाउट भेज दीजिए आप सभी। देखिए आज के वीडियो में मैंने कंप्लीट Second Round Admission का प्रोसेस बता दिया आपको, कैसे करना है, एक्सेप्ट करना है, रिकंसिडर करना है, एग्जिट करना है, साथ में आपको medical document, then fees payment, बाकी सब कुछ मैं बता चुका हूँ। थर्ड राउंड होने की संभावना हो सकती है, मेरे को लग रहा है थर्ड राउंड होने की संभावना है, क्योंकि सीटें कुछ ना कुछ बची जाती है, ठीक है। तो जब तक सीटें पूरी तरह फिल नहीं हो जाएंगी तब तक क्या होगा, तब तक एडमिशन का प्रोसेस जो है चलता रहेगा, ठीक है। तो आप सभी को, दोस्तों को वीडियो शेयर करना है ताकि सभी सही जानकारी प्राप्त सके, ठीक है। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।